पूरे वर्ष में एक दिन ऐसा आता है। मकर राशी में सूरी प्रवेश करता है, तोसे मकर सक्रांती कहते है के थो मारा ध्यां दीजिएगा। पूरे वर्ष में एक दिन मकर सक्रांती कहते है। हमारे हिंदु धर्म में है। अच्छ connections opinions सूरी की उत्तरायन का क्रम है ये क्रम है ये पूजन का क्रम है तिल्ली के लड़ू का क्रम है लड़ू बना लो तिल्ली का इसका क्रम है पर अगर इसकंद पुराण उठाओ तो इसकंद पुराण में अगर मकर सक्रांती के क्रम को यदि पड़ोगे तो मालूम पड़ेगा कि पूरे वर्ष में एक दिन ऐसा था जिस दिन भगवान शिप और नारायन ये दोनों इसलिए आज भी हिंदु धर्म में बुड़के लड़तू तिल्दी के साथ मिलाते हैं क्यों उसका कारण कि शंकर और नारायन ये दोनों एक ही दिन एक ही पल गंगा का इस्तनान करने के लि तो धर्म में एक एक तिथी का एक एक बार का एक महत्र उसको समझें मतल लक्ष्मी भगवान नारायन और भगवान शिप को इस नान के लिए गुप्त रूप से ज्ञाकती है तो भगवान विष्णू ने तिर्च ही दृष्टी में मतल लच्मी को देखा हमBERता लच्प Prix को देखकर बड़वान विष्णू शिवजी को देखे कर संकर भगवानमे क emphasizes लिए माराणी लच्वी मिज्जा करें हमने बेवढ़ एकि रेदिया कि लच्मी एक नाम् खुप् और आज मकर सक्रांती के दिन नारायन और शिव का दर्शन इस लच्छमी ने करा है पर जो गुप्त लच्छमी का दान दे देगा उसके घर में कभी कोई बड़ी बिमारी प्रविश नहीं करेगा कैंसर जैसा रोग फिटनी और लीवर का रोग नहीं हो सकता आज भी नियम है कि मकर सक्रांती के दिन एक लड़ू बनाया जाता है गुर्ट और तिली का उसमें एक का सिक्खा दो का सिक्का या कुई लच्छमी उसमें फचा दी जाती है वो लड़ू को पेख करकर किसी मंद्र में दान दे दिया जाता है गुप्त स्धिवार्णी Colorado jsए चि acá जो दिवस है वो कोई साधर्य नहीं है आंप लोग ढान करते हो मकर सगते हैं जो किती चीजे दान करते हैं स्वाहगन माताँ न कोई देते हैं क्या देते हो तेरा चौधा किते है है चौधा कौन से पुराण में लिखा है कि चौधा चीज देना चीज़ए अरे बोलते जाओ जरा जरा जलिली बड़ी मुश्किल से तु पकडाई में आते हैं तुम शिवरी नारायन वालो चवधा चीजे दान देना है किस पुराण में लिखा है कोई तुम से पूछ सकता है तो महाराज आप कह सकते हो अगनी पुराण में बढ़ना नाता है कौन से पुराण में लिखा है अगनी पुराण में लिखा देवरिशी नारत भगवान विश्णु के पास जाकर पूछते हैं नाराइन करपा करिए भगवान विश्णु ने पूछा क्या वाते बोलिए देवरिशी नारत क्या चाहते है चाहते क्या हो वो बता महाराज हमें इतना सा बता दो जो शिवजी के यहां जाते हैं तो पहले उनके द्वारपाल से पूछना पड़ता है अंदर जाने के लिए ब्रह्मा जी के यहां जाते हैं तो ब्रह्मा जी के द्वारपाल से पूछना पड़ता है हम जितनी भी जगा जाते हैं तो कोई ना कोई द्वारपल से हमें पूछना पड़ता है अंदर जाने के भगवान देवरिशी नारद कर रहे हैं नारेंड से कुछ एसी कृपा कर दो कि हमें किसी से आग्या लेना ही नहीं भगवान विश्णू तो उनकी बात को बस थोड़ा सा सुने और अंदर चले गए नारद जी को लगा हमारा तो कोई जवाब भी नहीं दिया नारद जी वहीं पर टिक गए खड़े रहे नाम जाब करते हैं इश्णू बापिस आए और देवरिशी नारद से कहाए काम करो जब सूरी मकर में प्रवेश करते हुए उत्राइन की और जावे उस घड़ी उस पल में देवरिशी नारद तुम चौधा वार भगवानके नाम का शिव नाम पका दान देदी और देखो यहां पर यह नहीं दिखा कि पिलाष्टिक के डबबा समझ लेना जी जिओं अच्छे से कि लोगोँ ने दानों को कितना भरिष्ट कर दिया वो बताया जाए अगनी पुराण में यह नहीं लिखा कि तुम प्लास्टिक की चाय की चन्नी दो चौधा बाल्ती दो चौधा यह प्लास्टिक का डगवा दो चौधा यहां पर यह नहीं लिखा है कि मकर सक्रांती के दिन जब सूरी उत्राइन भाव में प्रवेश करें मकर में जावे उस समय पर देवरिशी नारत तुमारे मुख से अगर चौधा वार भगवान के नाम का दान चौधा जीवों को दे आओगे तो किसी भी देवता के पास जाओगे तुम्हें परमीशन की जिरुवत नहीं पड़ेगे तुम डारेक्ट प्रवेश करना हो तो दिना पूछे तो उसके लिए कहाई मकर सक्रांती पे दान दो तो किस चीज का दान देना है मारा लाश्टिक का डबा नहीं बाल्टी नहीं किस चीज का नंखातान तो कहा अगर देवर्शी नारद आप दने रहे और पिए बेटे ने दूसरा घर का निर्मान करा था एक घर था कुम्ब फिर इस कुम्ब घर में आग लगी। तब दूसरा गर बना था मकर फिर मकर घर में भगवान सूर्शि नरायन आये उनका आदर हुआ तब जाकर यह मकर सकरांती हुई को यह सी हो गई क्या है मकर सकरांती का मतलब क्या है क्यों कहते हैं कि यह तेरा चुदा चीज़ें आप लोग बाटते हो ना तो किसको बाटते हो कि तुमसे चोटी उम्र वाले को बाटते हुए सास क्या बहु को देगी समान सास बहु को देती है कि समान नहीं बहु किसको देती है सास को बहु किसको देती है जिठानी को बहु समान किसको देती है ननन को बहु समान किसको देती है कोई महले में कोई बड़ी उम्र की कोई बहुएं हो बड़ी उम्र के जो लोग हो सुभागे बती नारी हो उसको ये ते आप लोग बाठते हो यह किसको देते हो आप लोग किसको परदान करते हो छोटे को नहीं घर से बड़े को जो आपके अवस्था से बड़े हैं जो आप से बड़े हैं आप उनको दे दें क्यों देते हैं बड़ों को यहां आदर का भाव दिखाया गया कि यहां कुम्ब में शनी महराज अपने घर में रह रहे थे सूरी नराइन भगवान का आगमन हुआ आज बेटे से मिलने का भाव जागरित हुआ और कुम्ब में प्रवेश करें जैसे ही घर में प्रवेश करें अब घर में प्रवेश करें तो आदर का भाव होना चाहिए था मारत आदर का भाव प्रकट होना चाहिए अभी कथा में कहा था कोई घर का बड़ा आए बुजुर्ग आए आदर नी आए सम्मानी नी आए आपके पास में कितनी भी दोलातों, कितनी भी संपताओं, कितना भी धनों, कितना भी बेभाओं आप कितनी भी अच्छी कमपनी में जॉब कर रहे हो, आप कितनी भी अच्छी जगा पर पोस्ट पर बेठे हुए हो आप कितनी वैच्छी नोक्री कर रहे हो, चाहिए आपके पास में बड़े से बड़ा पत क्यों ना हो, पर आपके भीतर, बड़ों के प्रती, सम्मान भाउत्पन होना चाहिए, सम्मान का भाउ, एक आदर का भाउ, आज सम्मान का भाउ प्रगट करें, आदर का भाउ दो दिवस्तक संपूर्ण भारत की भूमी पर संपूर्ण अभिश्यों में मकर सक्रान्ती महुस्व मनाया जाएगा अपने अपने घरों में रहकर लोग इस पावन उस्व को खिचडी, लड़ू, तिलका, गुड़ और कुछ दान और उसमें भी सबसे मूल दान है बगवान की भक्ती का दान अर्थात बगवान के भजन का दान इस्मरण का दान आप दान करो मना नहीं है पर नतु ये प्लाश्टिक की चाई की चलनी और आठा चानने की चलनी और प्लाश्टिक के बरतन और ये सब चीजे दान करो आपका मन हो तो हमारे के तरप से कोई मना नहीं हो पर सबसे बड़ा दान है भगवान के भक्ति का भजन का दान भगवान का भजन का दान राम नाम, कृष्ण नाम, शिव नाम प्रयास करिए मकर राशी के अंतरगर जब सूरी प्रवेश करें और आप जब मकर का इस्नान करें और मकर सकरांती पर्व का जवाप इसनान करें तो भगवान की अविरल भक्ति आपके भीतर समाहित हो भगवान की अविरल भक्ति आपको प्राप्त हो और इस पवित्र भक्ति के बलपर इस पवित्र भक्ति के बलपर हम भगवान की बलपर भगवान की सुन्दर आनंद में सुरूप को धारण कर सके अपने जीवन को सार्थक पनाने का प्रयास करिए भगवान की भक्ती में डूबने का प्रयास करिए और जितना बन सके उतना भगवान की भक्ती में डूबने का प्रयास करिए